अभी आप लोग बहुत सुन्दर विद्वान लोगों के द्वारा आप बहुत अच्छे से सब्दों से परविचन सुने लेकिन आपका पात्र वर्षा होना चाहिए पात्र छोटा है एक लीटर पानी या आपकी लोटा में आता है समुद्र में भरोगे तो एक ही लीटर पानी मिलेगा तालाब में भरोगे नदी में भरोगे तो भी एक ही लीटर पानी मिलेगा आपको लेकिन आपका पात्र विशाल होना चाहिए गुण गराय के बुद्धी होना चाहिए तब यस बात को समझ सकते हैं प्रवचन चाहें इंगलेश में हो उर्दू में हो संस्कित में हो हिंदी में हो ऐनी सब जो है किसी प्रकार से एक जो हो और उसका अर्थकार को समझने की ज़रुत प्यास लगी है वाटर से भी प्यास बुश्ती है जल से भी प्यास बुश्ती है पानी से प्यास बिश्टी है आप और किसी सब्स में उसको कह दीजिए लेकिए पानी होना चाहिए इसी प्रकार से जो बिचार दिये जाते हैं किसी भासा में आपको दिया जाए लेकिन आपको ग्राण करने की छमता होनी चाहिए यहां हम सभी आप सभी दोग एकतर हुए हैं विचारों के आदान पडान के लिए बहुत सुंदर सुंदर अन्भो आप सुन रहे हैं शंत महापुष्टों ने साहितियों का अध्यन कर एकांत में बैटकर भर्मन कर महापुष्टों के दुआरा सुन कर जो कुछ गरहन किया है अधरन किया है वह आप लोगों के बीच में भी सरजित करते हैं संद्गुर कभी साहिब ने कहा अम्र्ट के लिए मोटरी सुन्दे धरी उतार अम्र्ट के मोटरी को इस तो इस से उतार करके रख दिया दुकान दारा अतब्यापारी मोटरी भी उतार के रखता है इसी प्रकार से इस संद महात्मा जो ग्यान की मोटरी है जो की अर्जित किया है कहीं से साथना के दौरा संजब के दौरा वो आपके सामने लाकर रख देते हैं अब आप उसकी परख करें हम लोग चौकी पर बेटे हैं चौकी दार है आप लोग कहां पर बेटे हैं जमीन पर तो आप लोग कौन है जमीदार जमीदार बड़ा है कि चौकी दार बड़ा होता है जमीदार बड़ा होता है हम लोग गवार लगाते हैं चौकी दार है समझे ने बहुत चवकी दार के वल पहरा देता है जगाता है सब को ये संद्गुर्जन बिभिन प्रांतों में जा जाकर के जगाते हैं सद्गुर्ग कवीर देव ने भी वही काम किया देश बिदेश से हाँ फिरा गाउ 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 की खोर कवीर देश बिरेश में गाउ गाउ की गलियों में घूमे क्या अपना अरजित ग्यान देने के लिए कवीर जब से हम पहले बिहार में आये थे और बीजक में आया है गे अब यहां पर आया तो यह बात समझाई कि नारी के लिए गे कहा जाता है 36 गड़ में कवीर साहिब गए वहां उन्हें यह सब्त प्रयोग किया फाम आगे फाम पाचे फाम दाहिने देरी देरी किसको कहते है बाएं हाथ को दाएं हाथ को जिवनी कहते है और बाएं हाथ को देरी कहते है कवीर साहिब वहां का भी सब्त प्रयोग किया उदद माह से निकर छाचरी, चवड़े ग्रह करावे, छाचरी मच्छी को कहते है, उरिसा प्राद की वासा है, मच्छी के लिए तो साहे बिभिन प्रांतों में गए, बिभिन अस्तलों पर गए, वो अपने ग्यान, विचार को देने के लिए उन्ही के अन्याई संद जन्द, विभिन प्रांतों में जा जाकर के समाज को कुछ देते हैं अपना अर्जित ग्यान, अब यह है, इसके लिए आप लोगों को योगी पातर बढ़ना चाहिए, अगर योगी पातर नहीं बन पाए, तो कोई लाब नहीं हो सकता, कभी साहर ने क की जोट नहीं है, बहुत से जूठी हाटे लगी हुई है, जुठे लेना, जुठे देना, जुठे भोजन, जूठ चबेना, वही जूठी जूठी हाट लगी हुई, लेकिर आप परक करें, नेड़े करें, कि जूठी हाट क्या है, सच्ची हाट क्या है, तो सच्ची हाट ल बगाती है, उला कच्रा को निकार के बाहर फेक देती है, शफाई होती है, चलो का निपाज़त है, फिर उसमें कुछ काम होता है, ऐसे प्रकार से अंताकर में बहुत कुछ कच्रा भरा हुआ, उस कच्रे को निकाल दो, कच्रा जब तक रहेगा तो ये बिजार कोई काम्याब नहीं हो सकते हैं कचड़े की सफाई करना है हमने मानता का कचड़ा को अपने अंदर भर रखा है बहुत कुछ कचड़ा भर रखा तो कहने के मतलब यह है कि एक कचड़े की हमें सफाई करना है सुनने के पूर अंताकण को स्वक्ष कर लो शेवा भक्ति और उपाशना आपका कचड़ा साफ होगा शेवा करो शेवा से अंताकण की सुद्धी होती है तन से सेवा मन से सेवा बचन से सेवा धन से सेवा यह सेवा के अंग है क्या आप यह सेवा कर पा रहे हैं कहीं कहीं आप गुरु को नहीं चढ़ा पाते क्या सेवा किया आपने कहीं संद्ध जन नहा रहे हैं अगर आपको सेवा करना है जाकर पानी चला दो एक बार में था कानफुर जीले में कुवा में पानी बहुत गाराई में था मैंने कुछ बात कही कि देखो लोग बेजना दहाम में जाते हैं स्यूलिंग पर जा चढ़ाने के लिए संद्ध की सेवा लोग नहीं कर पाते तो बच्चे समझ गए तो कई बच्चे तयार होगे कुएं से पाने निगाल निगाल करके संद्ध को नहलाने लगे सेवा करो सेवा इगलोटा जल से सेवा करो अभी आप लोग सुने थे कि अभी सतियन साहिब ने बताया था कि बुढ़ा जो है बाप पियासा था उसको पानी नहीं दे सका उसका बेटा और स्यूलिंग पर जाकर के पानी धाला आज मनुश की कैसी बुद्ध ही कैसा बिवेक बिवेक के अभाव में सीूलिंग पर लोग पानी ढालते हैं कहीं मूट के सामने हाज दो लेते हैं फूच अढ़ा देते हैं प्रातना कर लेते हैं लेकिन जिस माबाप का अनंतन दुपकार है उसकी प्रातना नहीं कर पाते हैं ये संत गुरजन आपका आरजित ज्यान दे स्थिज़य प्रातना से फ़िए चोड़ उसने लिया था सोला फरवरी को उसने कहा साहम सोला फर्वरी को कार्यक्रम करते रहेंगे दूशरे साल में उसने प्रोगराम रख लिया हमको सुची नगस्चुचा नहीं दी कहा कि हम सत üç को समय दे सकते हैं तो कहा दो दिन का कार्य कर्म रख लेंगे दो दिन का प्रोग्राम रखा हमारा चित्र कुर्षी दो कर नया चादर बिचा कर उसको माला पिंआया गया फू चड़ाया गया वहाद कुछ दरभ भीट इट्किया गया चित्र के पास दूर से दिन जब मैं गया तो भी चित्र रख दिया हमने सोचा कभी स वह पास नमशकार करने के लिए पू चड़ाते हैं वहाँ पैसे भी चड़ाते हैं बाहत मैंने देखा इस चित्र मेरा है हम जिन्दा बैठे हैं अपने गाड़िस जाया है कितना दीजल जला है हमारा लेकिन हमको कोई पैसा नहीं चढ़ाता है फूर नहीं चढ़ाता है और फूर्टों को माला चढ़ा जाता है फूर चढ़ा जाता है दिर भेट किया जाता है कैसी बुद्धि आद्मी की हम जिंदा की पूजा नहीं कर पाते हैं मुर्दा की पूजा करते हैं मुर्दा की धाना हमारे दिमाग के अंदर बैठी हुई है हम उसकी पूजा कर लेते हैं कहीं कहीं पेटी में पैसा दा कि पेटी का नमस्कार करते हैं माता हैं घर में खुटा लगा देते ही उसका नम्हसकार होता है वहां अगर बत्ती जिनाई ती उसमें स्वसं की रिगा है क्या जो वांस का खुटा सुलगता है एरे हम केलते हैं सास ससुर के सामने अगर बत्ती जलादो उनकी आरती करलो माता और पिता का कितना बड़ा उपकार है भोति रिष्ट से उनके सामने आरती कर लो उनको सामने अगर बत्ती जलाओ कितना बड़ी आपकाम होगा खेत किसी का जोतर हो लगान किसी को पटा रहे हो ये कोई नियाय है माता और पिता का कितना बड़ा अउपकार है गुरु संद का कितना बड़ा अउपकार है अब वहाँ पर आप कोई दो फूले नहीं चला सकते है कहीं परसाद भी नहीं चला सकते है कहीं आधर भी नहीं बैट कर सकते बताईए कहां से ग्यान आपको होगा ये सीख लो ये बातें बाहर बाहर बताए जाती है ना कुछ जान तो सेवा ठान अगर कुछ नहीं जान तो सेवा ठानो संत महात्मा की सेवा करो क्या हो पाता है कितने ऐसे लोग हैं लाखो लाख रुपिया खर्च कर डालेंगे बेटा बेटी के पड़ाई लिखाई में बेबार साधी में लेकिन किसे कभी गुरु जी को भी एक कपड़ा नहीं दे पाएं होगे और संतों को देने के तो बात ही दूरी आप क्या चाहते हो तुम दूश्रों को वो देते रहना जो दूश्रों से स्वेम चाहते हो जैसा भी दोगे वो ऐसा प्रकृत से बोगना तुमको पाना ही होगा प्रकृति तुमको कई गुना लोटा करके दे देगी तो क्या आप ये करना जानते हैं एक बार गुरु जी आए भक्त कियां तो वो अर्षनान करा रहा था, कुछ लोगों के धाना होती है कि गुरु जी को हम अर्षनान करा दे, उनके कपड़ा दो दे गुरु जी के लंगोर्टी फड़ गए थे तो गुरु जी ने कहा बेटा लंगोर्टी फड़ गई है गुरु जी का इसारा कहा गुरु जी बैसाथ में आईएगा तब मैं लंगोर्टी ला दूँगा लंगोर्टी पढ़ गई अभी एक बिता कपड़ा की आउसकता होती है गुरु जी बैसाख में आई है तो मैं लंगोर्टी ला दूगा पत्नी बड़ी समाजदार की ही कही पत्नी समाजदार होती ही पुरुस गड़बड होता है कही पुरुस समाजदार पत्नी गड़बड हो बेड़ा वो तर्पद्र पाते के दू तो आएगा पेर में ठोकर मार के तरा जाएगा और नहीं तो मारेगा तो इस ते मकर करके रोने लगी आंक से आशु गिराने लगी पती नहीं पूछा क्या हो गया कहा पेट में पीड़ा हो गी कुछ जार फूक करवाया पंडी जी को ब लाला है तो भी दवा दिया लिखे ठीक नहीं कुछ वो भीमा थोड़े थी मकर था उसका उसने कहा एक बार मैंने मनवतिक किया था पांच सादू को भोजंग बंडारा देने के लिए और बस्त दान करने के लिए मैंने कहा था वो नहीं हो पाया पिचारा मरता क्या नहीं कर लाला करके सब को पांच माच मीटर का चला और लगुर्टी साफी दिया यह सब हो गया है इसके बाद अब वो ठीक हो गई बीमा थोड़े रहा है उसका अब गुरु जी के पास जाती है वो पत्नी कहा गुर्देयो भगजी किसके चेला है गुरु लोग कहते कि ने हमारे च कपड़े की आउसकता थे लंगुर्टी की और भगजी ने वादा किया कि बैसास में आईए कि तब तक आप बिना लंगुर्टी के रहेंगे और मैंने कहा तो हजार उन प्या भगजी ने खर्चा किया अब आप ये नेड़े दिए जो है किसके चेले हैं भगजी तब गुर जिसके बने जहां सरदा होगी समर्पर भावना होगी तो उसका प्रणाम भी तो सामने आएगा जैसे आपकी सरदा होगी वैसा फल आपको मिलेगा संसार में जो है फंसे हो तो क्या फल आपको मिल रहा है आप क्या फल मिलता है तो इस परकार से बंधन क्यों मिलता है के वल संसार में फंस गर दो चार बेटी बेटा हुए जिन्दी की भर रोना पड़ता है साधी करके बच्चे और बच्चियों को जिन्दी भर के लिए हलाल करते हो रोने के लावा उनको मिलता क्या है आप पहले देखो हम लोग थोड़ा सा इसारा करते हैं लेकिन आप लोग प्रेटकल डूप में डूप करके ही देख रहे हो क्या है दो चार बेटी हुई तो बारा बज़े रात में दिमाख में सुझ गहाँ लगता है कैसे निभेगा अब एक एक पैसा अब गठा करतो बैमानी सेतानी में रोटबाजी घूस गोरिया जिस परकार से धनी गठा करते हो और बेटी को देना पड़ेगा बात नहीं मानता है माबाप किस आसा से उसके सेवा करते हैं बेटे की और बेटा जब बात बात नहीं मानता है माबाब की तो कितना बड़ा कर्ष्ट होता है ये जिन्दिगी वर रोने का काम करते हो अगर गुरूर संत की सेवा करो तो निश्चिते प्रसं रहेंगे आप आप ये समझो देखो संतों को आगे सोचन पाचे गुर्णा और कहाँ कभी बेट राओ मुर्णा है कोई चिन्ता आप लोग खुद सेवा करते हैं आप घर का बेटा करके सादू हो जाता है तो आप चन्दोते हैं उसका चन्दामित लेते हैं पूजा आरती करते हैं कोई बेटा अपने बेटा का जो घर में बेटा रहता है उसका कोई पूजा आर्ति नहीं करेगा बेटा, माता और पिता की आर्ति पूजा नहीं करेगा च्रनादोंकर च्रनामि historically नहीं लेगा तेकिन ये साधू को去 कहा कहा पेदा हुए है कहा कहा में कोई पूछता है हाड न होते आवण तो चाना बाजन बाज तेरे गुड़ों की विशेष्टा है यह संत लोग गुड़ी है उनके पास गुड़ है इसे संत लोग पूजे जाते हैं प्रांतों में उनकी पूजा होती है और सब कप्रकार से तन और मन और धन से उनकी सेवा करते है तो देखो सेवा करो संतों की सेवा करो जो सेव पूरुष है उनकी सेवा करो भावतिक द्रिश्य से माता पिता पूजने हैं सेवी हैं नारी के लिए पसा सुरुपति पूजने हैं सेवी हैं तो यह भावतिक से जैसा में ना अध्यात्म और भातिक दोह के संवन होता है शरीर अर आत्मा दोह संवन होता है शरीर बिनास्ति है ऑशन बंगुत परिवदवटन सील है तो सरीर के बहुश़रें नौक झाल जुक्त वासो एकपती दिशद में आप और अगया करता है, और धन कमा करके मकान बना लेते हो, भोती सामान खही देते हो, लेकिन ये बताओ, जो इस वह सहीर का ड्राइब करने वाला है, यो आत्मा है, उसके लिए क्या करते हो, अगर सुद्भाव से आप सप्समें आते हो, तो समझे ये आत्मा का काम कर रहे हो, ये आत्मा के पूझी एक टा करते हो, रोजाना सो करके उठो, और गुरु के नाम पर धर्म के नाम पर एक रुपिया दो रुपिया पांच प्याद डाल दो, लोग चाय पीते हैं, गुटका खाते हैं, पांच जर्दा खाते हैं, कितना पैसा बरबाद होता है, तो सो करके उभी जैसे हैं उनके आधार में इसी रहुआ है उनकी सेवा आप करते हो गुरु की शेवा करते हैं उनको भेंट मुझा चड़ातों को भी बहुत्या देते हो तो उसमें बट्वारा करई इसके अलावा कोई घ्रिब का वच्चा है जो धना भाव के ओड़ा नहीं पाता है, उसको धन देकर को पढ़ादो, उसके भी उसको तो उसको दे दो, ज्यादा धन आपके पास है, गरीम महलाये lijं जिनके पास वश्ड नहीं तरुम्हें देदो तो तुम्हें जो देते हो वो प्रदभात नहीं होंगे फिर भी सुन्दो आदमी के सुभाव से और विचार से ब्यवहार से परिचे होता है जैसे ही मदन पुरगाओं में हम लोग आए हैं फेर हम तो पफ़मबारा हैं हमको इसा इसे महिसूस होता है यहाँ पर मकान बढ़िया-बढ़िया हैं कि यहाँ के लोग सुन्दर मुंदर है, यहां के वश्था बढ़िया है, क्या है, आपका बेवहार कैसा है, बेवहार से ही जाना जाता है, आदमे चार परकार का होता है, दानी, उदार, शूम, मक्खी चूश, दानी उसको कहते हैं, अपना नखा कर दूसरों को खिला देता है, उदार कहत अपना खाय कोई अवड़ा बिना धन को फूर में धन जाता है, दान हुटम गति है दान, मद्यम है भोग, कनिश्र नास, आंप में उसकी गति होनी वाली है, तो आदमी का सुभाव होता है, और एक बात आप समझने है, आदमी जनमजात सुभाव को लेकर कर जनमता है, किसी का सुभाव उदार बिचार का होता है किसी का दानी सुभाव होता है जिसे की हरी संद्र मौरद दूर्ट दानी कहे जाते हैं तो इस परकास से कुछ दो देने का एक अभ्भास बना लो तो इस परकास नहीं करना चाहिए सुनूदान एक सूर्दास सूर्दास कहीं बटकते हाथवार दे दिया दो तो नमक भात्रोज मिलता था एक दिस सूरदास कोई हीरा बें अंगे लय सLL के ली लाया मी जोहरी सूरदास के हार सरकार हीरा को दिखा दो उसके हीरा की परिच्छा की गई हीरे पर चोट मारी गई तो हीरा नकली था चकना चूर हो गया दस लाक रुपया जहरी को दंड देना हुआ राजा ने कहा सुर्दास को आज से दाल भी दे जाए क्यों नमक बात में था था ना दाल बात में ने लगी एक दन कोई गोड़ा बेचने के लिए लाया है तो सुर्दास ने कहा सरकार गोड़ा हमको दिखा दो गोड़ा के पास ले जाते हैं तो टटोलता है कहा सरकार ये गोड़ा ख़ईने या योगी नहीं है ये भैंस का दूद पिला कर गोड़ा पोशा गया है ब्यापारी नी कहा ये अन्धादमी कैसे जान गया कि भैंस का अदूद पिला कर पोशा गया है शुर्दास ने कहा सरकार पता लगाया जाए अगर भैंस का अदूद पिला कर पोशा गया तो दस हजार पिया ब्यापारी को दंड देना होगा अथवा सरकार को दसदाजार में खरी ना पड़े गा पता लगाया गया तो जब बच्चा जनमा था तो घोड़ी मर गई थी तो भैंस का अदूद पिला कर पोशा गया था ये भी बात सही ठार गई राजा ने कहा सुर्दास को आज से सब्जी भी दी जाए दाल भाद सब्जी मिले लगी एक दिन राजा ने कहा सुर्दास जरा बता दो मेरी राणी कैसी है सुर्दास ने कहा सरकार हाज औरते कि सारवा च्छमा कर जी इसको नपूछा जाए तो सुर्दास ने कहा अच्छा राणी हमारे सामने होकर के निकल जाए बैचारे के आँट तो है नहीं राणी के लिए आदेश हुआ तो सुर्दास के सामने राणी च्छमा च्छम कर के निकलती है सूर्दास ने कहा सरकार ये बेशा की पुत्री, पता लगना तो लड़की सुन्धरी थी वो गई, तो ये भी हो गया कि बेशा की पूत्री है, राजा ने कहा सूर्दास को आशे रोटी भी दी जा, बात रुटी सिभी मिनना गिना, एक दिन राजा मा ने कहा सूरदास तुम सुने सब कुछ बता है सही ठार गया लेकिन मुझे बढ़ा दो मैं कैसा हूँ सूरदास हाज होता कि सरकार इसको नपूछा जाए छामा कर दिया जाए कैने सूरदास तुम्हें बताना पड़े गा तब सूर्दास ने कहा सरकार बनिया की अवलाद है राजा की मा जिन्दा थी मा के पाद तलवा लेकर जाता है कहा मा ससच बतला में किसके दौरा पैदा हुआ हूँ अगर नहीं बतलाती है तो तेरा गला काटोंगा इसके बाद अपना गला काट के मर जाओंगा मा ने कहा बेटा जब मेरी साधी हुई कई वर्ष बीद गई कोई संतान नहीं हुई तुमारे पिता जी को बहे हो गया कि राजबंश डूब जाएगा तुन्हें ने आदेश दिया किसी दौरा संतान पैदा कर लो आप जानते हो ना मा भारत के जितने पातर हैं मा जुसरे दौरा पैदा हुई आप जो है रामान के पातर हो भी दौरा पैदा हुई तब मा ने कहा कि बेटा तुमारे पिता जी के आदेस अंसाहर एक शौसद बन्या था राज्माल मेने प्रेम किए तुमारी पैदास होगी ये भी बात सही ठारगी कि राजा बनिया की अवलाद है राजा को फिर संका हो गई फिर पूछता है सुर्दास से कि सुर्दास तुम ये बताओ तुम्हारे आँख नहीं तुम्हें जाना कैसे सुर्दास कहते हैं कि हलुक बजन से हीरा परखा घोड़ा परखा काने से सुर्दास लोगों को अब दिगर चिका दो या नोट दो पहार से टटोल के जाते हैं कहां सरकार हीरा को जो मैंने हाथ में लिया तो हलका मौन परखा उसमें बेट नहीं था अगर हीरा असली होता तो वजन होता तो हलुक वजन से हीरा परखा घोड़ा परखा काने से घोड़ा अपने मा का दूद नहीं पिया घोड़ा का कान लूज ठाइट होता अगर अपने मा का दूद पिया होता तो घोड़े की परख कोई कान से और रानी की परक शमक दमक से रानी परका रानी के चाल से परका गया कि रानी बेशा की पुत्री है और सरकार की परक दान से हुई जब दसलाग का लाव हुआ तो सरकार ने हमारे लिए डाल बढ़वाई दस हजार का लाव हुआ तो सरकार ने हमारे लिए सब्जी बढ़वाई रानी की विशन जब परखा तो हो सकता है रानी हमको फांसी दिलबा देती टो दौरानी की विश्म में परखा तो सरकार ने ये नहीं कहा सुदास को थूदा दूद दे दिया घी दे दिया जाए गोर मठे दे दिया जाए सरकार ने बन्य ऊटे किया इसलिए पता चला कि सरकार बन्या की अलाद है राजा अपनी करनी पर लज़ित हुआ तो कहने भाव यह है कि आदमी का सुभाव कैसा होता है बहुत सी माताओं कितनी सरधा होती कि सादुगू को हम क्या क्या खिला दें कितनी हम सेवा कर लें भाई लोगों के भी यह होता है हम तो भाई बिहार में 894 से मारा कायर कम बिहार में चलता लोगों को जब मैं कहता हूँ कहीं कि आप आईए कहीं बिहार में अरे कहें बाबा हम नहीं जाएंगे बिहार में ट्रक लूट लेते हैं लोगों को मार देते हैं हम का इसी बात नहीं 894 से बिहार में हमको तो बिहार हमारा ही है कि कोई ऐसी अप्तिय घटना नेगटी दूई ना हमारे साथ ऐसी घटना घटी दूई है सब सेवा करते हैं तो ब्यक्त जैसा होता है उसको उसी प्रकार से मिल जाते हैं एक गाउं में एक बुड़ा था ब्यक्ति आया कहा बावा इस गाउं में आदमी कैसे हैं बुड़ कैसे हैं हम यहां रहना चाहते हैं कहा बेटा जिस गाउं से आयों वहां के लोग कैसे हैं कहा कि वह एक aha की बड़े लोग सज्जन हैं बहुत स् measures लोग रहते हैं कुछ काठ मुझे आना पड़ा है मैं फिर वापस रहाएं आँगा ता बेटा तुम्हारे लिए यह जगा तो सब लोग अच्छे हमकों मिलेंगे अब यहां पर हमारे बिहार में बहुत श्रीस लोग भी हैं बहुत प्रेमी लोग हैं बुलाते हैं जाते आते हैं तो अब देखो हम ज़्यादा समय बिहार में देते हैं है ने हम वहाँ प्रिम कैशा है तो क्या विहार में सब मुखराब है हर और खराब है तो कहने के मतलब आगल कर वेशे लोग मिल जाते हैं अपना वह सभाव का अपने बिचार का अपने आचन का परिशे देना चाहिए आप यहां पर स्वे रहें बहुत दूर दूर से सायोग लेकर करके और यह देखो कारिकरम बनाया इस अउसर पर बहुत से संत महात्मा एकत होगे, आपकों भी एकत होगे, ये दर्शन परसा काला मिला, उनको सबको धन्यवाद है, साधुबाद है, और ऐसे ही थोड़ा थोड़ा चंदा एक अठा करके, और संतों को बुला कर कारिकरम करते रहो, ये होना चाहिए, जैसे कि माताय भी कुछ चावल दान एक अठा करें, चावल, जमा करो, एक ठोड़ा यहां पर कभीर आस्रम बना लो तो और अच्छा रहेगा, मुसल्मान भाई लोग मस्जिद बना लेते हैं, कहीं लोग हन्मान जी का मंदिर बना लेते हैं, कहीं स्यू मंदिर बना लिया जाता है, आप ग्रकります के अंकूल हैं, परख करके बाद हैं, कोई कालत्निक बाते नहीं, बुर्हान पुर में भी बहुत परकारिय पुष्टके चरगती हैं, बारावंकी पारक शिद्धान्त का मुख्यस्तान है बारावंकी बुरहानपूर और आपका ये बढ़ारा ये बढ़ारा से सम्मधित है इलहाबाद है अजुद्या उसकी साखाए है तो ये पुनस्तकों को लाइवरेरी के रूप में रखा जाए सब को पढ़ने का आुसर मिले तो अंदकार है वहा जहाँ साहीत नहीं है अंदकार है वहाँ जहाँ आदित नहीं है, मुर्दा है वहाँ देश जहाँ साहित नहीं है, साहित यगर आपके पास रहेगा, तो महापुषों के अंताकन का जो बिचार है उसमें लिखा हुआ है, संद्जन एकांत में अनभो करके, और जो कुछ लिखते हैं, और छपवा कर है कि दमाद पढ़ेंगे, समधिन पढ़ेंगे, और कोई भी पढ़ेगा, तो ज्ञान का लाब मिलता रहेगा, या सब सीख दो, एक जगा मैंने प्रवतन किया, तो भग्द थे, वो पुष्टक्ष खरीदे, और पुष्टक्ष खरीदे के, क्या, जगन मिमांसा और कबीर दर्सन, दो-दो परती खरीदा, अपने बानोई को भेट किया, और अपने दमाद को दिया भेट में, सजरों इससे क्या होता है, ज्ञान का कोई देते हैं, ये माताय क्या करते हैं, बक्सा को पेट, रंग, पावडर और सिंदू इतिया से भर देंगी, अभुष्ण से, ले खर्मे कुष्टकों को जरूर रखो, सभी संतों के जो संत महात्मा लेखक हैं, उन्होंने जो लिखा है, वो किताबों को अपने पास रखोगे, तो निशित है समयलोशी की संतों को अपने घर में रख लिया है, तो अध्यात्म विकास के लिए हम दोगों को प्रियास करना चाहिए, गरंतों का अध्यान करना, सभसंग करना, सेवा करना, और ध्याना अभ्यास करते हो, यह सब करते रहना चाहिए, सब को ध्याना अभ्यास बोज बैठना चाहिए, जैसे दो टाइम, तीन टाइम बोजन करते हो, इसे प्रकार से ध्यान के लिए भी बैठा करो, गु किसे भजन करें किसे साधना करें किसे ध्यान करें तो जड़ चेतन का सम्म्यक बहुत प्राव करें तरदनुशार आफ भ्याना भाज करें करें इसमें सफल्ता मिलेगी अब मेल ज्यादा न करके अब मैं बाणी बिराम दूंगा अब देखो बहुत बाते हो गई स्लंक्तों की द्वारा बहुत कुछ सुन चुके हो थोड़ा अपना पात्र को सुद्ध करो और पात्र को ब्यवस्तित कर लो और जितना उसमें रखना चाहो रख सको छमता हो उतना रख लो बुलोर साथ गुरू देवा की